नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। आपको बता दें कि यहां पर mainpuri seat को लेकर के चुनावी माहौल बेहद ही गर्मा गया है और इस गर्माई माहौल को लेकर के एक के बाद एक मुद्दे उठने भी शुरू हो चुके हैं। और इसी बीच में माना जा रहा है कि आज यानी कि मंगलवार को जो है यहाँ भाजपा की तरफ से उस नाम की घोषणा हो जाएगी जो mainpuri seat से dimple yadav को सीधी टक्कर देगा। देखिए, अभी तक कोई आधिकारिक बयान सामने नहीं आया है, लेकिन कयासों के बाजार से ये बात बिल्कुल साफ हो गई है कि यहाँ पर जो है शाक्य समाज पर इस बार दाव खेलने का यहाँ पर खेला हो रहा है, क्योंकि देखिए एक तरफ जहां mainpuri seat की एक छोटी बहू उनके पक्ष में है, वहीं दूसरी तरफ बड़ी बहू जो है सामने अगेंस्ट में खड़ी है। और भाजपा को ये बात पता है कि अगर छोटी बहू उतरती है तो यहाँ पर वोट बैंक आधा आधा बढ़ जाएगा। अब उस बंटने वाली नीति को रोकने के लिए भाजपा यहाँ पर दूसरा पत्ता खोलने की पूरी कोशिश में है। देखिए, चाहे रामपुर का सीट हो, चाहे खतौली का सीट हो, चाहे यहाँ पर mainpuri का सीट हो, तीनों सीट पर आज उम्मीदवारों की घोषणा भाजपा की तरफ से होना तय लग रहा है। लेकिन देखिए, यहाँ पर अगर हम नामों की चर्चा पर ले तो देखिए शाक्य समाज के तीन बड़े दिग्गज नेताओं के नाम जो है वो लगातार सामने आ रहे हैं। देखना बेहद दिलचस्प होगा कि उन तीनों में से किसको मौका मिलता है। लेकिन ये बात तो अब 90% के लिए सच हो गई है कि अपर्णा यादव इस सीट से चुनाव नहीं लड़ेंगी, लेकिन स्टार प्रचारक की भूमिका में वो यहाँ पर समाजवादी पार्टी के खिलाफ रण में ज़रूर दिखाई देंगे। और इस ये सीधी टक्कर जो है वो भाजपा यहाँ पर करवाती हुई नजर आ रही है। देखिए, यहाँ पर हम बात करें शाक्य समाज की तो उनका दबदबा जो है यादव समाज के द्वारा ही दिया गया है, यानी कि जितना यादव उतना ही शाक्य समाज जो है mainpuri seat से है। और जनता का वोट बैंक किसकी तरफ जाएगा वो किसी को नहीं पता, लेकिन यहाँ पर जातिगत कार्ड खेल करके भाजपा सच में बहुत बड़ा कदम उठा चुकी है। लेकिन देखना बेहद दिलचस्प होगा कि mainpuri seat की महारानी यानी कि बड़ी बहू कही जाने वाली dimple yadav किस तरीके से इसका टक्कर देगी। बहरहाल आज के लिए बस इतना ही। कमेंट सेशन में जरूर बताइएगा mainpuri seat से कौन जीतेगा, कौन हारेगा, और समाजवादी पार्टी की ये कमान जो वर्षों से उन्हीं के पास रही है, क्या भाजपा के खेमे में चली जाएगी, क्या भाजपा जीत जाएगी और यहाँ पर समाजवादी पार्टी हार जाएगी, क्या ये वसीयत वो अपने हाथ से खोती हुई नजर आ रही है? कमेंट सेशन में जरूर बताइएगा। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news।